Welcome back all of you, आप सभी का वेलकम है हमारे डियर जी चैनल पे, जहाँ पे आप आज हम लोग देखेंगे इस वीडियो में कि LCM कैसे फाइंड करते हैं एंड LCM में वैल्यूज़ के लिए किस तरीके से फैक्टर फाइंड करके सिंप्लीफाई करते हैं। तो एक क्वेश्चन देखते हैं, 5, 10 एंड 15। अगर मेरे को इसका LCM निकालना है तो एक तरीका तो ये होता है कि आप इनमें से जो ग्रेटर नंबर है, ठीक है, 15 का टेबल आप पढ़, पढ़ते जाएं, 15 में 5 और 10 से अगर डिवाइड होता तो 15 LCM होता, बट अगर ऐसा नहीं है तो 15 टू जा 30 और 5 से भी डिवाइड हो रहा है, 10 से भी, 15 से, तो 30 होगा LCM. बट इसको हम इस तरह से कर सकते हैं, 5, 10 एंड 15 बच्चे, पहले आप डिवाइड करेंगे प्राइम नंबर से, कम से कम एक सिंगल नंबर में डिवाइड होना चाहिए, तो 5 वन जा 5, 5 टू जा 10, 5 थ्री जा 15। अगेन फिर 1 से लिया तो, आ, 2 से यूज़ किया तो 1, 1 एंड 3, 3 से डिवाइड किया तो 3 वन जा 3। तो अब देखते हैं LCM ऑफ 5, 10, 15 कितना होगा। इन सबको आप इंटू कर सकते हैं, 3 इंटू 2 इंटू 5 इंटू 1, 3 टू जा 6, 5 जा 30 हमारा LCM होगा बच्चे। लास्ट में आपको 1 1 लाना है। अगर मैं एक और एग्जांपल देखते हैं यहाँ पे LCM फाइंड करने का ही, जैसे 2 4 6 8। अब इसमें क्या है कि इस, जब आप LCM फाइंड करते हैं तो इस क्वेश्चन में आप लिखेंगे पहले 2 4 6 एंड 8 बच्चे। LCM के लिए क्या होगा, पहले आप 2 से डिवाइड करते हैं, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, 2 4 जा 8। अगेन टेक 2, तो 1 2 1 जा 2, 3 में डिवाइड नहीं होगा, 2 2 जा 4, ठीक है। फिर आप नंबर लेते हैं 3, सॉरी एक बार अभी 2 ले सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी 2 यहाँ पे अवेलेबल है। एंड, uh, फिर क्या होगा, 1 1 3 1 जा 3 एंड 1। तो LCM कितना होगा, LCM equal to 2 into 2 into 2 into 3, 24 इसका LCM होगा। अब देखो 24 में 8 से भी डिवाइड कर सकते हैं आप, 6 से भी डिवाइड कर सकते हैं, 4 से भी एंड 2, 2 से भी डिवाइड कर सकते हैं। LCM क्या होगा, LCM कहते हैं लोएस्ट कॉमन मल्टीपल या लीस्ट कॉमन मल्टीपल या स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टीपल भी कहते हैं, जहाँ पे एक ऐसा नंबर जिसमें हम रिमेनिंग सारे नंबर से डिवाइड कर सकते हैं, वही हमारा LCM होगा, which is the lowest number. एक और देखते हैं, जैसे लाइक 13, 39, ठीक है, एंड थ्री। तो मैं लिखूंगा यहाँ पे थ्री, थर्टीन एंड थर्टी नाइन। मेरे को LCM चाहिए तो आप देखोगे थ्री के टेबल में भी थर्टी नाइन नहीं, थ्री से भी डिवाइड होता है थर्टी नाइन एंड थर्टीन से भी डिवाइड होता है थर्टी नाइन। इन तीनों का जो LCM होगा क्या होगा, थर्टी नाइन होगा बच्चे। इससे आप ऐसे भी देख सकते हैं, थ्री से थ्री वन जा थ्री, थर्टीन डिवाइड नहीं हुआ थ्री से, एंड थ्री से थ्री वन जा थ्री थ्री जा नाइन। अब आप देखेंगे जब मैं थर्टीन लूँगा तो वन होगा, वन एंड वन, तो LCM कितना होगा, LCM of three, thirteen and thirty nine का जो LCM होगा वो होगा three into thirteen into one which is thirty nine होगा आंसर LCM. LCM को फाइंड करने के लिए इंपॉर्टेंट क्या होता है कि जब आप वैल्यू को सिंप्लीफाई करते हैं, चाहे कितने भी नंबर क्यों ना हो, बस आपको क्या करना है, प्राइम नंबर से डिवाइड करना है और लास्ट में जब वन वन होगा तो इन नंबर्स को अदर देन वन को आप इंटू कर सकते हैं, वो हमारा LCM कहलाएगा। जैसा कि एक और ट्रिक भी देख सकते हैं कि सबसे पहले बिगर नंबर देखें आप क्या है, थर्टी नाइन है, तो थर्टी नाइन में थर्टीन से भी डिवाइड होता है और थ्री से भी डिवाइड होता है, राइट। तो थर्टीन के टेबल में थर्टी नाइन आ रहा है और थ्री से भी डिवाइड होता है थर्टी नाइन, तो थर्टीन थ्री से थर्टी नाइन, क्योंकि थ्री से डिवाइड का क्या रूल होता है, डिजिट को आप ऐड कर लो, थ्री प्लस नाइन कितना हो गया, ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री से डिवाइड होगा तो इंटायर वैल्यू थ्री से डिवाइड होगा। सिमिलरली यहाँ पे थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन, तो इससे थर्टी नाइन LCM हो गया। Basically the purpose of making, uh, this video to learn how to find out LCM. किसी भी नंबर का LCM आप किस तरह से फाइंड कर सकते हैं, इस नंबर के हेल्प से आप फाइंड कर सकते हैं LCM और उसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। I hope बच्चे आप लोगों को समझ में आया। एंड, uh, stet के क्वेश्चंस में, ctet में भी ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जहाँ पे LCM से रिलेटेड हो, फैक्टर से रिलेटेड हो, तो आप फाइंड कर सकते हैं। And, uh, please like, subscribe and share. जो लोग आज पहली बार इस चैनल पे आए प्लीज़ सपोर्ट करें चैनल को, ये बिल्कुल न्यू चैनल है, बट आपको मैथमेटिक्स के रेगुलर वीडियोस मिलेंगे, खासकर टिप्स एंड ट्रिक्स, खासकर मैथमेटिक्स के। तो thank you so much guys for watching and supporting us. Have a good day. जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।